Welcome to AJIT Kr. आज की इस वीडियो में हम लोग प्रतिशत निकालना सीखेंगे और बहुत ही आसानी से, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, 40 का 15% निकालें। तो हमें 40 का 15% निकालना है, तो चलिए इसका 15% निकालते हैं। देखिए यहाँ पर 40 है तो हम 40 को लिख देंगे और यहाँ पर का है और का का मतलब होता है गुना, और यहाँ पर 15% है तो हम 15 को लिख देंगे और इस प्रतिशत को जैसे ही हम हटाएंगे तो इसके नीचे में 100 को लिखना पड़ेगा। प्रतिशत का मतलब होता है प्रत्येक 100 में से। जैसे ही हम इस प्रतिशत को हटाएंगे यहाँ से तो इसके नीचे में 100 चला आएगा। अब देखिए इसमें जो कटने वाला संख्या होगा उसे हम काट देंगे, तो एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, ये हो जाएगा पाँच दूना दस और ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह, ये दो एक कम दो और ये दो दूना चार, तो दो तिया छः, इसके काटने के बाद आ गया दो गुना तीन, ये हो जाएगा दो तिया छः, तो ये हो जाएगा इसका आंसर। चालीस का पंद्रह प्रतिशत छः निकल के आ गया। यानी कि अगर यहाँ पर चालीस रुपया रहे तो इसका पंद्रह प्रतिशत छः रुपया हो जाएगा। अगर यहाँ पर चालीस आम रहे तो इसका पंद्रह प्रतिशत में छः आम आ जाएगा। मान लीजिए कोई सामान है जिसका मूल्य चालीस रुपया है और उस सामान पर पंद्रह प्रतिशत का डिस्काउंट चल रहा है, छूट चल रहा है, तो उस वस्तु पर हमें छः रुपया का डिस्काउंट मिल जाएगा। सेकेंड क्वेश्चन, एक सौ चालीस का दस प्रतिशत निकालिए। तो हमें एक सौ चालीस का दस प्रतिशत निकालना है, तो चलिए इसका दस प्रतिशत निकालते हैं। देखिए यहाँ पर एक सौ चालीस है तो हम सबसे पहले एक सौ चालीस को लिख लेंगे और यहाँ पर का है और का का मतलब होता है गुना, और इसके बाद दस प्रतिशत है तो हम यहाँ पर दस लिखेंगे और जैसे ही दस इस प्रतिशत को हटाएंगे तो इसके बट्टा में एक सौ चला आएगा। प्रतिशत का मतलब होता है प्रत्येक एक सौ में से, इस प्रतिशत को हटाते ही इसके नीचे में हमें एक सौ को लिखना पड़ेगा। अब देखिए इसमें जो कटने वाला संख्या होगा उसे हम काट देंगे, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, ये एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और बच गया चौदह एकम, तो चौदह को एक से गुना करेंगे तो ये चौदह ही रह जाएगा।
तो 140 का 10 प्रतिशत निकल कर आ गया 14, ये हमारा आंसर हो जाएगा। मान लीजिए आप किसी वस्तु को खरीदने जा रहे हैं और उस वस्तु का मूल्य एक सौ चालीस रुपये है और उस वस्तु पर 10 प्रतिशत का डिस्काउंट चल रहा है, तो आपको चौदह रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। यानी कि वह वस्तु आपको 140 माइनस चौदह यानी कि एक सौ छब्बीस रुपया में मिल जाएगा। चलिए अब अगले प्रश्न को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक हज़ार का पाँच प्रतिशत निकालें। तो चलिए इसका पाँच प्रतिशत निकालते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखिए एक हज़ार है, तो हम सबसे पहले एक हज़ार को लिख देंगे। का का मतलब होता है गुना, और ये इस पाँच को यहाँ पर लिख देंगे और जैसे ही इस प्रतिशत को हटाएंगे तो इसके नीचे में एक सौ चला आएगा। अब देखिए इसमें जो कटने वाला संख्या होगा उसे हम काट देंगे। ये दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएगा, ये दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। अब जो बचा उसको गुना कर लेंगे। यहाँ पर दस है और यहाँ पर पाँच है गुना में, तो दस पचे तो दस पचे हो जाएगा पचास, तो पचास ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो एक हज़ार का पाँच प्रतिशत निकल के आ गया पचास। तो चलिए अब अगले प्रश्न को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाँच हज़ार का पच्चीस प्रतिशत कितना होगा? तो चलिए पाँच हज़ार का पच्चीस प्रतिशत ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए पाँच हज़ार है तो हम पाँच हज़ार लिखेंगे और का है, का का मतलब होता है गुना, और यहाँ पर पच्चीस है तो हम पच्चीस को लिखेंगे और इस प्रतिशत को जैसे ही हटाएंगे तो इसके नीचे में एक सौ चला आएगा। अब देखिए इसमें जो कटने वाला संख्या होगा उसे हम काट देंगे, तो ये दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएगा। अब बचा है पचास गुना पच्चीस, तो इसको गुना कर लेंगे तो पच्चीस पंचे हो जाएगा एक सौ पच्चीस और एक जीरो को लगा देंगे तो ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस और एक जीरो को लगा देंगे तो ये हो जाएगा बारह सौ पचास, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो पाँच हज़ार का पच्चीस प्रतिशत बारह सौ पचास हो जाएगा, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये रहा आज का लास्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपके लिए है, इसका आंसर आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर भी करें। और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे भी इसी तरह की वीडियोस मिलती रहेगी।